Hello friends, welcome to our channel. और हम बात करेंगे IDBI BANK के बारे में। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं इसके फाइनेंशियल न्यूज़ अपडेट और उसके साथ ही chart analysis, जिसमें हम इसका सपोर्ट और टारगेट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ ये वीडियो जो है वो एंड तक देखिएगा। तो देखिए, IDBI BANK जो है ये एक पब्लिक सेक्टर बैंक है जो एक लार्ज कैप में आती है, जिसका मार्केट कैपिटल है 49,568 करोड़ का। अगर अगर हम इसके फाइनेंशियल देखें तो देखिए फाइनेंशियल में इसका टोटल रेवेन्यू जो था वो 30,294, वहाँ से वो अभी घटकर हो गया है 24,803 करोड़ का। अगर हम इसका इबिटा देखें तो वो 2018 में माइनस में था, जो कि माइनस सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड एटी करोड़ का, और वो, वो अभी पॉजिटिव में आया है 1845 करोड़ पे। इसका नेट इनकम भी अगर हम देखें तो वो निगेटिव में minus eight thousand one hundred and thirty two crore से अभी पॉजिटिव में आया है 1513 करोड़ पे। तो अगर हम इसका फाइनेंशियल डेटा देखें तो ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अभी थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट दिखा रहा है। ऑलरेडी इनके जो बैड लोन्स थे, तो बैड लोन्स की वजह से तो आप सबको पता है कि जितने भी पब्लिक सेक्टर है वो कंटिन्यूसली डाउनफॉल में ही दिखाई दे रहे हैं, उनमें भारी गिरावट भी हो रही है। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो गवर्नमेंट में इसमें थोड़ा बहुत इंटरवेन करके जो फाइनेंशियल सेक्टर में थोड़ी बहुत इम्प्रूवमेंट दिखाई है। अब अगर हम इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो यहाँ पे देखिए तो ninety four point seventy one percentage जो है वो है प्रमोटर होल्डिंग, और इस प्रमोटर होल्डिंग में आते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट और एल आई सी। इनके पास एक बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इसका हिस्सेदारी यहाँ पे है, और बाकी का जो रिमेनिंग 4.48 है वो है रिटेल इन्वेस्टर, और एफ आई आई और डी आई आई बहुत ही मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पे है। अब अगर न्यूज़ में देखें तो देखिए न्यूज़ में थर्टीन ऑफ दिसंबर को ये न्यूज़ आई थी कि IDBI bank among 36 PSU to get in principle nod for disinvestment. तो देखिए जैसे कि हमने देखा है कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में 94.71% जो हिस्सेदारी है वो एलआईसी और सेंट्रल गवर्नमेंट की है, तो ये ही अपना हिस्सेदारी बेचने की बात कर रहे हैं। तो अगर ये अपनी हिस्सेदारी बेचते हैं तो यहाँ पे किसी प्रमोटर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो अगर यहाँ पे कोई नया प्रमोटर आके इनकी जो हिस्सेदारी लेता है तो ये कंपनी के लिए अच्छी बात होगी, क्योंकि वो अपने यहाँ पे मैनेजमेंट जितना भी है वो चेंज कर देगा, रिस्ट्रक्चरिंग होगी और यहाँ पे जो बैंक के इम्प्रूवमेंट जो है वहाँ पे दिखाई देने लगेगी। दूसरी जो न्यूज़ है वो है बजट के बारे में। तो देखिए यहाँ पे फोर्टीन ऑफ दिसंबर को न्यूज़ आई है कि budget twenty two thousand twenty two can F M Sitharaman manage to push P S B privatisation agenda. तो यहाँ पे ये जो प्राइवेटाइजेशन की जो न्यूज़ चल रही है वो बहुत पुरानी न्यूज़ है, बहुत इस पे डिस्कशन हुए हैं, लेकिन यहाँ पे अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। तो इस बार इस बजट में जो कि बजट आने वाला है फरवरी फर्स्ट वीक में, तो ये जो फर्स्ट वीक में जो बजट आने वाला है यहाँ पे इस पे कुछ अनाउंसमेंट होने की संभावना है। लेकिन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ये जो फोकस है इनका पब्लिक सेक्टर का, आ, ये कैपिटल बेस रहेगा, जहाँ कैपिटल बेस को जो ज़्यादा इन्हांस करने का और उसके साथ ही well run public sector banks है यहाँ पे आ, इसके ऊपर इनका ये फोकस रहने वाला है।
लेकिन यहाँ पे इतना आसान भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो ट्रेड यूनियन है उन्होंने ऑलरेडी प्रोटेस्ट किया था दिसंबर 16 और 17 को। दो दिन का यहाँ पे ऑल इंडिया बैंक स्ट्राइक था। और रीज़न क्या है, तो इनका रीज़न यही है कि अगर ये बैंक प्राइवेटाइजेशन होता है तो इनके जॉब जो है वो चले जाएंगे और ये रीजनल फोकस में चला, रीजनल फोकस से हट जाएगा। तो देखिए इनका तो ये प्रोटेस्ट उनके हिसाब से तो ठीक है, लेकिन बैंक के हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन होना ही बैंक के लिए अच्छी बात है। इनका ट्रेड यूनियन का ये भी कहना है कि पब्लिक सेक्टर बैंक जो है वो हमेशा यूज़ किए गए हैं जितने भी यहाँ बेल आउट करने के लिए प्राइवेट सेक्टर बैंक के लिए, जैसे कि ग्लोबल ट्रस्ट बैंक है, यूनाइटेड वेस्टर्न बैंक है, बैंक ऑफ कराड़ और स्पेशली येस बैंक। तो इन लोगों के जितने भी बैड लोन थे उनको वहाँ पे एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे पब्लिक सेक्टर बैंक का यूज़ हुआ है, ऐसा उनका मानना है। अब ये इस बजट में यहाँ पे इन्होंने दूसरा फोकस भी दिए हैं कि ये है यहाँ पे डिसइन्वेस्टमेंट का तो प्राइवेटाइजेशन का तो सोच ही रही हैं। उसके अलावा इनका फोकस रहेगा कि ये यहाँ पे इनका जो क्रेडिट ग्रोथ है वहाँ इम्प्रूव होने की ज़्यादा कैसे कोशिश कर सकते हैं और इनका जो असेट क्वालिटी है वो कैसे मेंटेन कर सकते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे जो आ, जो भी हमने बजट इनके फाइनेंशियल ईयर में देखा है तो इनका जो नेट प्रॉफिट है वो ऑलरेडी घटा हुआ था और वो इतना भी कुछ खास नहीं है। अगर हम इंडस्ट्री एवरेज ग्रोथ के साथ कंपेयर करें तो यहाँ पे वो इम्प्रूव होना चाहिए और उसी पे इनका फोकस है। अब अगर हम दूसरी न्यूज़ देखते हैं तो वहाँ पे उन्होंने बताया कि banking sector to see significant reform in 2022 privatisation, IDBI bank disinvestment on agenda. तो देखिए यही दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर ये लोग ज़्यादा uh, बहुत ही ज़्यादा फोकस दे रहे हैं और ये दो चीज़ें होती हैं IDBI BANK के लिए भी फ़ायदा हो सकता है। अब अगर हम कुछ एजेंसीज की बात करें तो देखिए यहाँ पे येस सिक्योरिटीज़ ने यहाँ पे बाय रिकमेंडेशन दिया है, जिन्होंने इसका टारगेट दिया है 54 का। अब देखते हैं चार्ट में, तो देखिए चार्ट में अगर हम देखें तो लास्ट सिक्स टू सेवन मंथ में ये जो स्टॉक है वो कंटिन्यूसली 36 से लेके 40 के 44 के रेंज में ही यहाँ पे ट्रेड करता था और यहाँ पे अक्टूबर के आसपास इसने एक ब्रेकआउट दिया और ये ब्रेकआउट से देखिए हमें अराउंड 65 का यहाँ पे इसने टारगेट अचीव कर लिया था। तो देखिए यहाँ पे जो छः से सात महीने इसने यहाँ पे कंसोलिडेशन किया है ये तो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि अब इसने यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन कर दिया है, यहाँ पे ये बेस बन चुका है और ये जो 44 का यहाँ पे जो रेजिस्टेंस का एक्ट कर रहा था अब ये काम कर रहा है सपोर्ट का। तो देखिए 65 तक तो ये चला गया है, यहाँ पे सेलिंग प्रेशर की वजह से ये स्टॉक नीचे आया, लेकिन देखिए यहाँ पे 44 को जब भी इसने टच किया है यहाँ से फिर से उसने बाउंस बैक दिया है। सेकेंड टाइम फिर से उसने 44 टच किया, फिर से यहाँ से बाउंस बैक दिया। तो ये जो रेजिस्टेंस पहले एक्ट कर रहा था यहाँ पे, अब ये बन गया है इसका सपोर्ट। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं इसके पैटर्न के बारे में तो देखिए ये जो रेजिस्टेंस मैंने ट्रेंड लाइन बनाई है और यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन बनाई है ये है सपोर्ट ट्रेंड लाइन। अगर ये दोनों ट्रेंड लाइन को अगर हम देखते तो यहाँ पे ये बन रहा है ये एक symmetrical triangle kind of pattern. तो जैसे कि आप सबको पता है सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न जो होता है वो डायरेक्शन लेस होता है, उसके बारे में हम नहीं बोल सकते कि एक तो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा।
ठीक है, क्योंकि ये आ, <clears throat> इसमें ब्रेकडाउन भी हो सकता है या तो फिर ब्रेक ब्रेक यहाँ पे ब्रेकआउट भी हो सकता है। लेकिन जिस तरीके की खबरें आ रही है जैसे कि प्राइवेटाइजेशन और डिसइन्वेस्टमेंट, उसको देख के हम यही बोल सकते हैं कि यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे ब्रेकआउट आएगा और कुछ ही वीक की अभी दूरी है और उसके बाद हमें यहाँ इस चार्ट में ब्रेकआउट नज़र आने के बहुत ज़्यादा चांसेस दिखाई दे रहे हैं। तो देखिए अगर यहाँ पे ब्रेकआउट आता है तो ये ब्रेकआउट मतलब ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है उसको करना पड़ेगा इसको ब्रेक। जब ये ब्रेकआउट आएगा मतलब अराउंड 49 के आसपास, तो हो सकता है यहाँ पे ये फिर से सपोर्ट टेस्ट करे और ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है ये एक सपोर्ट का काम करेगी। ये टेस्ट करके फिर से हमारा जो टारगेट है, इमीडिएट टारगेट ये अचीव कर सकता है जो कि है फिफ्टी फाइव रुपीज़ का। ओके, लेकिन क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे यहाँ पे हमको दिखाई दे रहा है एक रेजिस्टेंस, तो ये रेजिस्टेंस की वजह से यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर आ जाए और ये फिर से थोड़ा सा नीचे आ सकता है। लेकिन अगर ये यहाँ पे कंसोलिडेट होता है तो उसके बाद हमें नेक्स्ट जो टारगेट है वो मिल सकता है 65 का, क्योंकि यहाँ पे फिर से ये एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। ठीक है, अ, अगर यहाँ पे अगर हम देखते हैं, अगर किसी को यहाँ पे निवेश अगर करना है तो 44 का ये जो सपो-, सपोर्ट जोन है ये बहुत ही अच्छा बाइंग, बाइंग के हिसाब से बहुत ही अच्छा स्टॉक है अभी, क्योंकि इसने अभी ब्रेकआउट दिया नहीं है और हम ब्रेकआउट के पहले अगर इसको खरीद रहे हैं तो ये अपने लिए अच्छा ही होगा। तो अगर किसी को बाय करना है तो वो अभी भी बाय करके चल सकते हैं और 44 का यहाँ पे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के इमीडिएट टारगेट रहेंगे इसके 55। और अगर आपके पास लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपको इसको रखना है तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसका टारगेट रहेगा 65 का। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा तो please like share and subscribe और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you so much.